दोस्तों बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे थे आप लोगों में से जो SSC JE foundation batch join किए थे 1.0 और 2.0, तो उनका नॉन टेक्निकल कब से शुरू होगा एप्लीकेशंस पे, तो वो आपको मैं आपको बता दूं 16 जनवरी से शुरू हो जाएगा। बड़ा ही डिटेल्ड नॉन टेक्निकल का रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का प्लान बनाया गया है, जो अब तक के इतिहास में इतना नंबर ऑफ आवर्स नहीं दिया गया था। इस पर्टिकुलर प्लान में फाउंडेशन बैच जब हम जो बात कर रहे हैं 2.0 या 1.0 की, सबकी क्लासेस 16 तारीख से शुरू हुई। ये आपको प्रॉपर स्टडी प्लान दिख जाएगा जिसमें जनरल अवेयरनेस 9 से 10 चलेगा और रीजनिंग हमारा चलेगा 4 से 5, और फिर उसके बाद साइंस भी उसी टाइम पे चलेगा आप लोगों को। तो बहुत ही कंप्रहेंसिव प्लान आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का। बहुत मज़ा आएगा, मैं आपको बता रहा हूँ लिटरली आप लोगों को। क्लासेस 16 तारीख से प्रॉपर तरीके से शुरू हो जाए। जो लोग इनरोल्ड कर चुके हैं, there is good news for you guys. अभी टेक्निकल सेगमेंट चल रहा था, नाउ तो कुछ दिनों बाद आपको नॉन टेक्निकल भी देखने को मिलेगा, बहुत मज़ा आएगा। I think all the best guys. और एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि मैं आप लोगों को बहुत जल्दी Non tech की एक सफल रणनीति का वीडियो लेकर के आने वाला हूँ, आप लोग इंतजार करिएगा। बहुत सारे असफल विद्यार्थियों का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा, क्यों बार बार जनरल अवेयरनेस जैसे सेगमेंट में नंबर नहीं आ पाते हैं। उसका एक डेमो मैं आपको बता दूं, मोर नंबर ऑफ क्वेश्चंस का अटैम्प्ट होता है और वो जनरल अवेयरनेस में सारी चीज़ों को पढ़ने के चक्कर में अराउंड 50 में 45 नंबर अटैम्प्ट करते हैं। और मुझे पता है मैक्सिमम लोग वीडियो के नीचे सहमत हो मेरी बात से, तो कमेंट करके बताइएगा। और उनके 10-12 नंबर आते हैं। रीजनिंग में एक्चुअल में क्या होता है कि ज़्यादातर से टाइम मैनेजमेंट होने ही होने की वजह से आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है बेसिकली। तो आप 35, 32, 40 नंबर अटैम्प्ट कर पाते हैं और 28-30 नंबर आपके मार्क्स आते हैं ऑन एन एवरेज एस्पिरेंट्स के, जो कि कहीं ना कहीं आप रिजेक्टेड लिस्ट में चले जाते हैं। 8-10 नंबर और आना चाहिए, वहाँ पे 8-10 नंबर से नेगेटिव मार्किंग हो गया या फिर रह गए आप। तो गाइज देखिए ये सारे कुछ है वजह जिससे आपका नॉन टेक्निकल में जितना स्कोर होना चाहिए उतना नहीं हो पाता। तो इसकी सफल होने की रणनीति पे मैं वीडियो लेकर के आऊँगा बहुत जल्दी, हमारे साथ कनेक्ट रहिएगा। बाकी टू द पॉइंट बात करूंगा दोस्तों कि इंजीनियर्स अगर आप हमारे यूजर्स हैं तो नॉन टेक्निकल का स्टडी प्लान मैं आप लोगों को शेयर कर देता हूं, एक सेकंड के लिए देख सकते हैं। ये पूरा का पूरा, ये आपको पूरा का पूरा नॉन टेक्निकल का 26 मई तक आपको पूरा का पूरा नॉन टेक्निकल जा रहा है। बहुत ही गजब का आपको यार रीजनिंग के लिए हमने बहुत क्लासेस इसमें दी है यार, बहुत क्लासेस दी है, मैं आपको बता रहा हूँ, मजा आएगा आप लोगों को, ये चीज़ याद रखिएगा। तो जो लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए, मैं आपको एक बात बताऊं कि देखो Adda247 नौ वर्ष पे आप लोगों को सरप्राइज दे रहा था। नौ वर्ष नए साल के पहले भी हमने कहा था प्राइस राइज हो जाएगा और कहा था कि हमारा डबल वैलिडिटी ओवर हो जाएगा। बट मैं आपको बताऊं, कंपनी ने डिसाइड किया है कि बच्चों की डिमांड आ रही थी, बहुत सारे लोगों ने अपने आप को एनरोलमेंट कंप्लीट कर ली है।
आज एक दिन के लिए, दो दिन के लिए और एक्सटेंड किया गया है, डबल वैलिडिटी और प्राइस राइज को रोका गया। लेकिन मैं आपको इस वीडियोस के माध्यम से क्लियर बताना है, प्राइस आपका महापैक का बढ़ेगा, डबल वैलिडिटी भी बहुत जल्दी ओवर हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो जितने लोग अभी तक नहीं इनरोलमेंट कर पाए हैं, अगर आप एसएससी के बैचेस में भी इनरोलमेंट करोगे तो भी ध्यान दीजिएगा, तो भी आपको यहाँ पे आ, जो कि सिविल का बैच आज से शुरू हुआ है 2.0, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल का 9 से शुरू। वीडियो के नीचे मैंने सारे कमेंट लगा दिए हैं महापैक और उसका, जाइए अपने आप को इनरोल करिए और आज या कल सुबह छः बजे तक जरूर ज्वाइन कर देना, ठीक है। इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो ओके। ज्वाइन करते समय अगर आपको पूछेगा कौन सा कोड लगाना है, चाहे मेरा सजेशन मानो तो महापैक ले लेना, मैकेनिकल सिविल का महापैक ले लेना। महापैक में क्या होता है कि SSC JE का 2.0 batch, e book, test series, RRB, ALP, पुराने बैचेस के रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगे आपको। और अपकमिंग दो सालों में कोई भी बैच आएगा उसका आपको लाइव क्लास मिलता रहेगा, टेस्ट सीरीज मिलता रहेगा, ई बुक मिलता रहेगा। देखो एसएससी 2.0 का प्राइस अभी जो चल रहा है वो आपको छब्बीस सौ रुपये, महापैक का प्राइस पैंतीस सौ रुपये। देखो ये छत्तीस सौ का पड़ा, लेकिन वेबसाइट से करोगे छत्तीस सौ रुपये, एप्लीकेशन से करोगे पैंतीस सौ रुपये। तो जितने लोग अभी सोच रहे हैं करें या नहीं करें, ज्वाइन कर लो यार। छत्तीस सौ रुपये कुछ नहीं होता आप लोगों के लिए, एक दो बार की पार्टी आप लोगों के साथ मना लेते हैं दोस्तों के साथ। तो मेरा माना तो सजेशन आप लोग फटाफट जाओ, अपने स्टडी को फोकस करो और अपनी प्रिपरेशंस को स्टार्ट कर दो। Thank you. और ये मेरा अल्टीमेटम है कि आप सभी लोग जुड़ करके कल सुबह मेरे साथ 10 बजे एप्लीकेशंस पे जुड़ सकते हैं। और फाउंडेशन बैच की भी क्लासेस आपकी चल रही हैं, तो just go wait and watch, जो भी बेस्ट पॉसिबल होगा मैं आप लोगों को हेल्प करूंगा दोस्तों। Thank you. तो मैं इसका स्टडी प्लान भी शेयर कर दूंगा। Thank you.